साल दो हजार बीस की शुरुआत दुनिया में बड़ी हल्चलों के साथ हुई है फिर चाहे अमेरिका और इरान के बीच विवाद हो या फिर भारत में लगातार हो रहे सरकार के खिलाफ विरोध परदर्शन 2020 में दुनिया के सामने कौन सी बड़ी चुनोती होगी इनको लेकर अमेरिका के एक ग्रुप ने रिपोर्ट चारी की है इसमें प्रधान मंतरी नरेंदर मोदे की अगवाई में भारत दुनिया की पांचवी बड़ी भूर राजनेतिक जोखिम की लिस्ट में शामिल हुआ है इसमें देश में सामपरदाई के जिंडे गिरती अर्थवस्ता को आधार बनाया गया है अमेरिकी एजेंसी हर साल इस तरह की लिष्ट जारी करती है यह अमेरिका की सबसे प्रभावशाली रिस्क असेस्टमेंट कंप्रियों में से एक है भारत को लेकर इस रिपोर्ट में लिखा गया है नरेंदर मोदी ने अभी तक अपना दूसरा कारेकाल समाजिक मुद्दों पर बिदाया है जबकि देश आर्थी के जिंडे कहीं पीछे चुट गया है साल 2020 में इसका असर देखने को मिलेगा ना सिर्फ विदेश निती बलकि आर्थिक निती भी पर भी यह अ नागरिता दे और इन सभी फैसलों के पीछे सबसे बड़ा हाथ देश के ग्रह मंतरी अमिश शाह का है रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया है कि आने वाले साल में देश में धार्मिक मामलों पर राजनिती गर्माएगी जिसका आसर निचले स्तर तक दिखेगा इसके अल को लेकर भी बात की गई है बता दे कि जम्मू कश्मीर से अनुचे 370 हटाना वहां पर पाबंदिया लागू करना इसके बाद नागरिता संशोधन एक्ट पर हो रहे विरोध ने दुनिया भर में सुर्ख्या बटोरी है अमेरिकी और बिटिश मीडिया लगातार इन कानून टोप फाइव बड़ी राजनितिक चुनोतिया इस परकार से हैं अमेरिका पर कौन राजकरी का अमेरिका और चीन में टेक्नोलेजी की लड़ाई अमेरिका और चीन के बीच ट्रेड वोर क्लामेट चेंच और उसमें लेफ्ट करांती का रोल भारत का मोधी मैं हुना एसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल